ब्रोट तो यू बाइ टेक्नो स्पार्क 20 सीरी स्मार्टफोन्स जैन साथियों, महामानों, विश्वगुरू, प्रधान सेवक ये तमाम शब्दावनियां हमारे देश के प्रधान मंतरी के लिए इस्तिमाल की गए और उनको बताया गया और वो तो अब खुद भी मानने लगे हैं कि वो उनका जो ज़र्म है वो बाइलोजिकल जर्म नहीं है, वो एक आवतार है तो उस आवतार की, उस महामानों की भासा आपने पिशले दिनों सुनी होगी पहले भी हम लोगों ने सुनी है कभी उन्होंने पचास करोन की गर्ल फ्रेंड कहा, कभी उन्होंने जर्सी गाय कहा, कभी कांग्रिस की बिद्वा कहा, कभी शरत पवार को भटकती आत्मा कहा, उधर ठाकरे को नकली संतान कहा, आपने देखा होगा कि दिल्ली के मुख्यमंत् अर्विंद केजरिवाल को बदनसीब कहा, आतंकवादी कहा, खालिस्तानी कहा और अभी इस चुनाओं में तो उन्होंने राजनीती के अस्तर को और भाषा की मर्यादा को पूरी तरीके से तार-तार कर दिया है जिस तरह से प्रधान मंत्री जी पूरे चुनाओं में बोल रहे हैं, मुझे लगता है ये उनकी हार की हतासा है और पूरी तरीके से बौखलाए हुए हैं प्रधान मंत्री जी कभी वो मतन के बारे में बोलते हैं कभी मदर्सा के बारे में बोलते हैं कभी मुगल के बारे में बोलते हैं कभी मचली के बारे में बोलते हैं कभी मंगल सूत्र के बारे में बोलते हैं और कल तो उन्होंने सारी सीमाएं पार करके मुझराश सब्द का इस्तेमाल किया अब हम सब लोग जानते हैं कि पूझी पत्यों के इसारे पर नाचने वाली सरकार कौन सी है देश की मौझूदा सरकार किस तरह से पूझी पत्यों के इसारे पर नासती है सब जानते हैं तो मु तरीके से आप चुनावार रहे हैं और जितना समय बीटता जा रहा है उतना आप अपने आपको एक्सपोज कर रहे हैं पूरे देश के सामने अपनी असलियत आप खोल कर रखते रहे हैं आपके लिए चौथी पास राजा का सब इस्तेमाल किया गया था वो बिल्कुल सटीक ब संत्री बनने योग नहीं है दस साल में आपके पास कुछ भी बताने के लिए नहीं है कि रोजगार पे आपने क्या किया काला धन लाने पे आपने क्या किया पक्का मान मकान बनाने पर आपने क्या किया किसानों को दो गुना आमदिनी करने पर आपने क्या किया अपके पास क कुछ भी बताने के लिए नहीं है कि महंगाई कम करने के लिए आपने क्या किया आपने सेलेंडर का दाम तीन गुना बढ़ा दिया पेट्रोल 120 रुपए में डीजल बिका दाल 300 रुपए में बिकी सरसों का तेल 2500 रुपए लीटर बिका महंगाई आसमान पर आपने पहुंचा गैंग बन चुकी है और पूरे देश के जितने बड़े-बड़े ब्रस्टा चारी थे उनको आपने अपने साथ शामिल किया वो चाहे अजीत पवार हो छगन भुजबल हो प्रफुल पटेल हो असोग चोहान हो नारायन राने हो जनारदन रेड़ी हो नवीन जिंदल हो वो चाहे प्रजल रवन्ना हो वो चाहे उन्नाव कांड या हातरस कांड हो वो चाहे पहलवान बेटियों को नया देने का मामला हो हमेशा आप दरिंदों के पक्ष में खड़े रहे जिन लोगों ने गुनाह किया उनके पक्ष में खड़े रहे हमने देखा कि आजे मिस्रा टेन आप की सरकार में आज भी मंतुरी है जिसके बेटे ने चार किसानों को कुछल के मार दिया आप किसी भी सरपे नहीं बोलते बाकी रह गई है मा से मतन हो गया मा से मचली हो गया मा से मंगल सूत्र हो गया मा से मदर्सा हो गया मा से मुगल हो गया मा से मुझरा हो गया अब मा से मा बहन की गालियां बाकी रह गई है तो मैं भक्तों से और जो मोदी जी के समर्थक हैं उनसे मैं ये कहना चाहता हूं कि मा से मोधी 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 करते रहते हो कहीं मां से मां की गाली ना आपको दे दे मोधी जी इसलिए सभाओं में थोड़ा समल के और बच के जाईएगा जो असल मसला है उस पे अब आते हैं हम लोगों ने क्या कहा बार बार कि प्रधान मंत्री जी भारत के समविधान को खतम करना चाहते हैं और एस भारत के समविधान को खतम करना चाहती है और एस आरक्षर को खतम करना चाहती है डलितों पिछलों और आदिवासियों का आरक्षर इस देश में खतम होगा अगर गल्ती से 2024 में प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जीत गए यहीं बार-बार कह रहे हैं हम लोग और इसमें क्या गलत है क्यों इतना पॉखला हुए प्रधान मंत्री जी आपकी असलियत हमने देश के सामने खोल दी तो आप बॉखला कर कुछ भी बोले जा रहे हैं आप जवाब दीजि पूरी RSS ने देश भर में अंबेटकर जी के पुतले जलाकर विरोध किया था उस संविधान का और यह कहा था कि बाबा साहब का संविधान भारतियता के खिलाफ है पढ़ लिजे तो इतिहास के पन्नों में दर्ज है अगर मैं कुछ जूट बोल रहा हूं तो बताईए इस आरक्षर दिया जा रहा था तो आपकी पार्टी ने पूरे देश के अंदर खुले आम विरोध किया मंडल कमीशन का खुले आम पिछलों के आरक्षर का विरोध किया और इतना विरोध किया कि आपने विस्वनात प्रताब सिंग की सरकार आपकी पार्टी ने गिरा दी जो के प्रमुख मोहन भागवत ने कहा आरक्षर खतम होना चाहिए मन मोहन वैद जो संयुक्त रास्टी महा सची हूं है आरेसेस के उन मन मोहन वैद ने कहा आरक्षर से अलगावाद फैलता है और अभी ताजा उदारन उठा के देख लिए उत्तरपदेश के मुख्यमंत्री का ए इसके अलावा आपका प्रचार करने वाला जो सबसे बड़ा व्यक्ति है जो आपके विचारों को पूरे देश में फैलाता है अमित मालविया उसके साथ विचार आरक्षर के खिलाफ मैं देश के सामने कर चुका हूँ अपने ट्वीट के माध्यम से उसने एक दो बार नहीं साथ बार आरक्षर का विरोध किया और कैसे विरोध किया है वो मैंने सामने रखा है उसने ST, SC, OBC के आरक्षर का खुलेयाम विरोध किया और कहा कि ये खतम होना चाहिए उसने महिला आरक्षर का विरोध किया कहा कि य इसके अलामा तेजस्वी सूरिया वो क्या कहता है आपका सांसर वो कहता है आरक्षण एक गंदा दल्दल है आरक्षण खतम होना चाहिए और प्रधान मंत्री जी आपके राज में पूरे देश के विश्विद्यालों में आरक्षण को आपने कुचल के पूरे दान में डाल द जाय को आसे संवीद्धान के उपर संवीद्धान के बारे मैंने तो नहीं कहा आपके खुद के सांसर लल्लू सिंग ने कहा चार सो सीड़ चाहिए संवीदान खतम करना है जोति मिर्धा जो आपकी प्रत्यासी थी राजस्तान से बीजे पीगी उन्होंने का 400 सीट चाहिए सम्विधान खतम करना है अरुन गोबिल जी जो मेरट से प्रत्यासी थे उन्होंने का 400 सीट चाहिए सम्विधान खतम करना है दिया कुमारी जो आपके डेपूटी चीफ मिनिस्टर है उन्होंने कहा 400 सीट चाहिए सम्विधान खतम क चाहते हैं यह आपकी सचाई है यह आपको इस असलियत को पूरे देश के सामने इंडिया गडबंधन ने इंडिया गडबंधन के नेताओं ने खोल कर रख दिया है और इसी के कारण आप बोखलाए हुए हैं विपक्ष के लोगों को गालिया देने से काम नहीं चलेगा आपकी पार्टी ने क्यों किया संविधान का विरोध आपके सांसदों ने क्यों किया इन सारे मसलों का एक एक करके जवाब दीजिए और विश्व इद्यालों में आरक्षन को आपने खतम क्यों किया इसका जवाब दीजिए और इसका भी जवाब दीजिए कि केंद्र सरकार क आप सवालों का जवाब नहीं देते हैं आप गाली गलोज की भासा का इस्तेमाल करते हैं तो मैं प्रधानमंत्री जी आप से कहना चाहता हूँ आप कितनी भी गाली गलोज कर लिजे आपकी असलियत पूरा देश जान चुका है और आप आरक्षर खतम करेंगे सम्विधान खत करेंगे。 सूरत में आपने चुनाओ खत्म किया बगएर चुनाओ के बीजेपी महाँ जीद गई और रूनाचल प्रदेश में आपने चुनाओ खत्म किया, दस विधाये बगएर चुनाओ के महाँ जीद गए, इन दौर में आपने कॉंग्रेस पार्टी के केंडिडेट का आप पार्टी नहीं, आप रहाण गैंग बन चुके हैं, आपकी पार्टी पार्टी चोर पार्टी है, मैं ये सीधे तौर पर कहना चाहता हूँ, आपने उधर ठाकरे की तीरकमान चुरा ली, आपने शरत पवार की घड़ी चुरा ली, आपने चंडी गड़ के अंदर जो मेय जीता हुआ था, उसके वोट आपने चुरा लिया, इंडिया गड़ बंधन का जो मेयर जीता हुआ था, आम आदमी पार्टी का, ये तो धन्यबाद है, सुप्रीम कोर्ट का, उन्होंने लोकतंत्र की रच्छा की, तो इसलिए प्रधान मंत्री जी, मैं फिर दोरा रहा जो बार आप से सवाल पूछूँगा, आपने आरक्षन इस देश में खतम क्यों किया, विश्य विद्यालियों के अंदर, सम्विधान खतम करने की आपकी योजना, RSS की और आपकी योजना क्यों है, आप दलितों पिछणों और आदिवासियों से इतना विरोध क्यों करते हैं, जाती जनगरना आपने क्यों नहीं कराई, मेरा सवाल है कि मंदिर के सिलन्यास में, प्रभु स्री राम के मंदिर के सिलन्यास में, तत कालीन रास्टपती, स्री रामनात कोविजी को आपने क्यों नहीं बुलाया, संसत के उधाटन में, वर्तमान रास्टपती, स्री मती द्रोबदी मुर्मूजी को आपने क्यों नहीं बुलाया और राम मंदिर के उदगाटन में प्रभुसरी राम मंदिर के उदगाटन में आपने मौजूदा रास्टरपती स्रीमती द्रोबदी मुर्मूजी को क्यों नहीं बुलाया जवाब एक ही है दलितों से पिछणों से आ आम आदमी जो महंगाई से बेरोजगारी से सम्विधान खतम करने की आपकी योजना से आपके आपके आरक्षण करने की योजना से वाकिफ हो चुका है उसको मालुम चल चुका है आपके इसलिए वह आपके खिलाफ वोट करेगा आपको हराएगा जैहिंद इंकलाब झाल झाल